सोचे कि हमारे परिवार से कोई सैनिक रहा हो जो शहीद हुआ हो जब वो ये देखेगा पहली लाइन जिसमें ये लिखा है कि इस हमले से किसको फाइदा हुआ आपको हैसास है उस चोट का जो उसे लगेगा कि क्या हम एक देश के रूप में एक विपक्ष के नेता के तौर पर ये पूछ रहे हैं कि ये नकली हमला था किसी ने कराया था जान बूच कर आप उसके पूरे कॉनोटेशन पर जा रहे हैं कि ये किस तरह का सवाल है 26-11 होता है 9-11 होता है तमाम अलग-अलग देशों में भी राजनीती होती है सवाल पूछा जाता इंसिडेंट पर कि घटना क्यों घटी लेकिन इससे किसको राजनीतिक फाइदा हुआ इसका क्या आर्थ है ये बहादरी का हिस्सा कैसे हो सकता है ये कायरता है अरजना जी मेरे परिवार में चार आर्थी एक पें अंदर मौझूद है जवान खुआ स्रमात बनाए इसको तो किसी के घार में भारत में कोई न कोई सैनिक रहा है सुन लिजे दो कश्मीर के अंदर है और एक दंटेवारा के अंदर मौझूद है समझ गए मेरे परिवार से हैं चारो को चारो पोस्टिंग नाम बटालियन बता सकता हूं नहीं पहली लाइन में बहादरी नहीं है रहा सर हमें उझेचंड का नाम चाहिए जो ये सरकार बताने में नाकाम है जब डेवेंदर जैसा आतंगवादी पकला जाता है जो आतंगवादी को इधर से इधर करता था कुछा polsk अर्षान में पर वर्दीयर ये निई पहूंचते है सब्स़ाद इसकariat विप्रक्ष की सब्स्द्राइब कि पाकिस्तान सवाल फाइदा उठा लेगा हम इसे दर्टे पाकिस्तान आपने हैं डेची है पाकिस्तान का चूरण भीजशती है हम नहीं डेचते जवाब दीजिए आपको आपको इस पे इस पे तो आपको पाकिस्तान को कुछ ऐसा जो है आप पाकिस्तान के शारे में करें इसलिए पाकिस्तान को आपको कुछ ऐसा देना है ताकि वो भारत के खिलाब इस्तमाल कर पाए अगर आज आप वाकिस्तानी प्राइमिनिस्टर जिस से जाके हमारे आखे जैचन्द मिलते हैं आपको तो बस अभी शार से नफरत आपको परदान मंतरी से नफरत आपको बीजेपी से नफरत अरे भाई मेरी तो नफरत योग ये भी नहीं है नफरत नहीं करता हूं मुझे तो करना चाहिए वो क्या कहते हैं वो शरम भी नहीं आती बलके आप पे कहना चाहिए अफसोस होता रोना आता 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 आतने पे शरम हो गया है कि आप गेश की लिए आप राज़िती का पे कजी विपक्स में किसी ने चेयर दों कर राज़िती नहीं की आप प्रीट को पड़ने के बाद मुझे शरम होता है कि इसको फाइदा वाई तो कि मैं नहीं मैं ऐसे उची उची राज़िती नहीं करता कि आप बाज़िती नहीं करता है